एक बार फिर आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। और सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो Airforce की पीएसएल है वो 15 जनवरी को आउट हो चुकी है। मैं थोड़ा लेट हूँ वीडियो बनाने में, लेकिन कोई नहीं, मेरा मेन मोटिव इस वीडियो में के थ्रू तुम्हें कुछ दिखाना है तो वो दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ कि पीएसएल जो कि रैली भर्ती थी और जो टेक्निकल जो ग्रुप हुआ, टेक्निकल जो ग्रुप थी एक्स थी कब, दिसंबर 2019, जिसमें कुछ बच्चे थे जिनकी ज्वाइनिंग नहीं आई थी, लेकिन उनका सब कुछ क्लियर था, वेटिंग लिस्ट में थे। उन सबके उन सब के रिगार्डिंग भी इनरोलमेंट लिस्ट जल्दी आएगी, लेकिन अभी क्या आई है, प्रोविजनल सिलेक्टेड लिस्ट आई है, ठीक है, पीएसएल। इसके बाद क्या करना है पीएसएल के बाद, उन सब चीज़ों के रिगार्डिंग मैं वीडियो में जल्दी बना दूंगा। लेकिन सबसे पहली चीज़ इस पीएसएल में आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, जैसे कि जो लास्ट टाइम की पीएसएल थी, ठीक है, कौन सी वाली है लास्ट टाइम, एक सेकेंड आपको दिखाता हूँ मैं। जैसे हाँ, ये लास्ट टाइम की पीएसएल थी, तो इसमें मैं दिखाता हूँ आपको क्या कि लास्ट टाइम जो मैंने एग्ज़ाम दिया था तो उसमें मेरा कुछ रैंक आया था समथिंग अराउंड 3000, ठीक है। ये देख लो, ये कुछ रैंक आया था मेरा जब मैंने उस टाइम पे जब ये एग्ज़ाम दिया था। समहाउ मैं मेडिकल के लिए प्रेजेंट नहीं हो पाया था, तो यहाँ पे देखो मेडिकल का दिखा रखा है एब्सेंट, क्योंकि मैं गया नहीं था, ठीक। तो लास्ट टाइम जो मैंने रिटर्न जो दिया था उसमें आई थी रैंक 3366, ठीक। लेकिन इस बार की जो मैंने जो एग्ज़ाम दी थी, कौन सी रैली भर्ती वाली जो हुई थी, राजस्थान से दी थी मैंने, तो उसमें देखिए काफ़ी अच्छे नंबर आए थे। और रैंक देख लो आप लोग, मेरिट पोजीशन की बात जहाँ कर रहे हैं 50, इसमें भी समहाउ मैं मेडिकल के लिए नहीं गया था, एब्सेंट था, लेकिन कोई नहीं, मैंने रिटर्न दिया था, फिजिकल भी क्लियर किया था इसका आराम से। फेज़ 2 जो होता है वो भी, मतलब ऑब्वियसली रैली भर्ती में तो फेज़ 1 फेज़ 2 एक साथ ही होते हैं, सब क्लियर किया था, लेकिन ऑल इंडिया रैंक 50 आई थी। तो ये सब आपको इसलिए दिखाया जा रहा है कि this is just for the authenticity, की आप लोगों को लगे कि भाई ये जो भी वीडियो बना रहा है इसको कुछ आता भी है या फिर मतलब कभी दिया है एग्ज़ाम या फिर ऐसे ही बता रहा है। तो इसके लिए मैं बता रहा था, अभी तक मैंने 5 बार Airforce का एग्ज़ाम दिया है और 5 बार क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ये जस्ट बेसिकली नॉर्मल बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। इसके अलावा जिस भी भाई का Airforce में हो गया उसके लिए बहुत अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन। और जिसको भी लगता है कि उसके साथ वालों को हो जाना चाहिए या फिर कुछ भी, तो अपने चैनल को सजेस्ट, मेरे चैनल को सजेस्ट कर सकते हैं उनको। मैं उनको Airforce के रिगार्डिंग काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन और प्लस में जल्दी मैं एक वीडियो लेक्चर भी शुरू करूँगा जिसमें मैं Airforce के रिटर्न के एग्ज़ाम की थोड़ी बहुत तैयारी करवाऊँगा, ठीक है, जो मेन मेन होते हैं उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जो भी भाई हैं जिनका नहीं हुआ या फिर जिनको लगता है कि वो मेरिट आउट हो सकते हैं, कुछ भी मतलब जैसा भी सीन है, और चैनल के साथ बने रहिए। आपको पीएसएल के बाद क्या होता है क्या सब, इन सब के रिगार्डिंग वीडियो जल्दी मिल जाएगी। Thank you, जय हिंद, जय भारत।